आपका पहला सवाल हैं, किस देश में गुलाबी हिरे पाए जाते हैं? आपके ओप्शिन्स हैं, A. भारत में, B. चीन में, C. रूस में, D. ब्रिटिन में? इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन्स C. रूस देश में? आपका दूसरा सवाल हैं, भारत के किस राज्य में मधुबनी पेंटिंग होती हैं? आपके ओप्शिन्स हैं, A. गुजरात में, B. बिहार में, C. केरल में, D. राजस्थान में? इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन B. बिहार राज्य में? आपका तीसरा सवाल हैं, भारत की प्रथम महिला IPS कौन थी? आपके ओप्शिन्स हैं, A. विमला देवी, B. किरन बेदी, C. मदर टेरेसा, D. सरोजिनी नाइडू इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन B. किरन बेदी आपका अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा धातू सबसे मुलायम होता है? आपके ओप्शिन्स हैं, A. सोना, B. टामबा, C. चांदी, D. एल्यूमीनियम इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन A. सोना आपका पाँचवा सवाल है, कौन सा बैंक भारत देश का सबसे पहला बैंक है? आपके ओप्शिन्स हैं, A. भारतिय स्टेट बैंक, B. विजय बैंक, C. केनरा बैंक, D. बैंक ओफ हिंदुस्तान इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन D. बैंक ओफ हिंदुस्तान आपका छे नंबर का सवाल है, कृत्वी पर किसका जीवन काल सबसे लंबा होता है? आपके ओप्शिन्स हैं, A. मनुष्य का, B. हाथी का, C. शेर का, D. कच्छुए का इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन D. कच्छुए का जीवन काल आपका अगला सवाल है, मनुष्य ने सबसे पहले किस जानवर का दूद पीना शुरू किया था? आपके ओप्शिन्स हैं, A. बकरी का, B. भेड का, C. गाय का, D. हतिनी का इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन C. गाय का आपका आटवा सवाल है, भारत का स्वर्ग किस जगह को कहा जाता है? आपके ओप्शिन्स हैं, A. नैनिताल को, B. शिमला को, C. शीनगर को, D. जम्मु कश्मीर को इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन D. जम्मु कश्मीर को आपका नौ नंबर का सवाल है, चंद्रमा तक पहुचने में कितना समय लगता है? आपके ओप्शिन्स हैं, A. तीन दिन, B. पाँच दिन, C. साथ दिन, D. नौ दिन इसका सही जवाब होगा, ओप्शिन A. तीन दिन का समय लगता है, आपका दस्वा सवाल है, भारत के जंडे में किस रंग का चक्र चिन होता है? आपके ओप्शिन्स हैं, A. पीले रंग का, B. नीले रंग का, C. हरे रंग का, D. सफेद रंग का दोस्तों, आप सभी लोग इस प्रश्न का जवाब कॉमेंट करके बताईए, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको यह विडियो जरूर पसंद आया होगा. अगर पसंद आया है, तो विडियो को लाइक करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें.